Okay, bulleto the crypto machine. Bulleto आ, पुराने सब लोग जानते हैं कि ये अगर इसका स्लोगन ये है द क्रिप्टो मशीन, तो मैं कहता हूँ बहुत कम से कम एक लाख अट्ठाईस हजार लोगों ने इसका ट्रेलर देखा हुआ है, क्योंकि जब फर्स्ट टाइम लॉन्च हुआ था तो एक एक लाख अट्ठाईस हजार लोग थे, तो पांच हजार के करीब उस वक्त थे, तो उसके बाद एक लाख अट्ठाईस हजार इसमें साइन अप हुए थे। ओके, ड्यूल मैट्रिक्स यानी कि ऊपर और नीचे दोनों तरफ इसकी इनकम जाती है। खैर बाकी प्लान तो आप लोग सुन लेंगे, समझ लेंगे। मैं आपको एक चीज आसान लफ्जों में समझाना चाह रहा हूँ या डिटेल समझा दूं, क्या कहते हैं शबेज जी?
डिटेल ही कर दें सर आज थोड़ा सा स्पीड में।
मेरी डिटेल बहुत लंबी हो जाती है। ओके, bulleto आपको जैसा कि बताया था लास्ट टाइम कैलकुलेशन करके कि bulleto एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि लोगों की जिंदगियां चंद घंटों में बदलने बदल देगा।
हाँ।
ये इतना फास्ट और खास तौर पे जो लोग आज तक कंपनी के कहने पे चले, टीम बिल्डिंग का कहा कंपनी ने तो उन लोगों ने टीम के ऊपर फोकस किया। बहुत सारे ऐसे लोग जो कि बड़े स्टेकिंग नहीं करवा सके थे लोगों की, और अगर स्टेकिंग उनसे कम हुई थी तो उस हिसाब से उन्होंने रिवॉर्ड भी कम लिया। यानी कि टीम के हवाले से बात करें तो उनकी लाखों में टीम है, लेकिन अर्निंग के हवाले से बात करें तो एज सच को बहुत ज्यादा इनकम नहीं है। लेकिन उनके पास एक बहुत बड़ी पावर है। वो कौन सी पावर है? टीम की, कम्युनिटी की। जो पावर इनोवेशन फैक्ट्री के पास है उनके पास भी वही है। अब वो जो पावर है ना, अब उनकी कैश होगी। क्यों? क्योंकि bulleto में साइन अप अमाउंट 0.001 बीटीसी के अमाउंट के वैल्यू के हिसाब से है। अच्छा, मैं आपको एक चीज बता दूं कि बी बॉन्ड जो है, इसको जरा एक दफा दोबारा सुन लें, बहुत सारे लोगों ने नहीं सुना होगा। बी बॉन्ड जो है इसकी वैल्यू है 0.001 बिटकॉइन, ठीक है। अब इसकी खुद की बेसिकली कोई वैल्यू नहीं है, जो बिटकॉइन की वैल्यू है वही बी बॉन्ड की वैल्यू है। फॉर एग्जांपल बिटकॉइन आज तीस हजार डॉलर का है तो ये बॉन्ड आपको मिलेगा 0.001 मिलेगा तीस डॉलर का। बिटकॉइन तीस हजार से उठ के एक लाख पे चला जाता है तो आपके बॉन्ड की जो वर्थ है वो ऑटोमेटिकली हंड्रेड डॉलर हो जाती है। बॉन्ड जो है वो कम होके उसकी बिटकॉइन की प्राइस ती, तीस हजार से कम होके आ जाती है दस हजार पे, तो ऑटोमेटिकली आपके बॉन्ड की जो प्राइस है वो आ जाएगी दस डॉलर के ऊपर। लेकिन इसमें बहुत सारे मल्टीपल विनिंग चांसेस, चांसेस, एक मिनट होल्ड कीजिएगा।
मैंने कुछ भी नहीं खाया, मैं मीटिंग कर रहा हूँ। ओके, तो ये जो बी बॉन्ड्स है इसके हवाले से, ये जिस तरह हमने पहले सुना था कि दुनिया में गवर्नमेंट्स के बॉन्ड होते हैं, प्रॉपर्टी के बॉन्ड होते हैं, डिफरेंट जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज होते हैं उनके बॉन्ड्स होते हैं, इसी तरह बी बॉन्ड्स जो है ये दुनिया में पहला क्रिप्टो का बॉन्ड है। और ये इन्वेंशन किसकी है? ये इन्वेंशन है इनोवेशन फैक्ट्री की। ना इससे पहले आपने क्रिप्टो का कोई बॉन्ड सुना होगा, ना मेरे ख्याल से देखा होगा, इसको दुनिया में इंट्रोड्यूस करवाने वाले इनोवेशन फैक्ट्री है। तो ये भी एक, जहां पे इतनी इन्वेंशन है वहां पे ये भी एक इन्वेंशन जो है वो इनोवेशन फैक्ट्री के ऊपर जाती है। तो इसमें क्या है, <clears throat> लॉटरीज आप खेलते हैं, लेते हैं, जिस तरह भी आपने देखा होगा कि पावर बॉल लॉटरी की गूगल पे सर्च करें, आज से पांच दिन पहले एक यानी कि सेल्स गर्ल थी लड़की अमेरिका में, उसने कोई लॉटरी शॉटरी ली हुई थी, उसकी लॉटरी वो निकल आई, कितने की निकली, वन बिलियन डॉलर की। वन बिलियन डॉलर की उसकी लॉटरी निकली है पावर बॉल, यही जिसके थ्रू आज आ, हमारी कम्युनिटी में से बहुत सारे कोई तकरीबन चालीस लोगों के तीन तीन हजार डॉलर निकले हैं। उसी तरह से पावर बॉल लॉटरी में एक बंदे एक बंदी की निकली वन बिलियन डॉलर। <clears throat> सॉरी। <clears throat> तो इसी तरह से यहाँ पे आपके पास इतनी बड़ी अच्छी यहाँ तो नहीं विनिंग है, लेकिन कम से कम दस बिटकॉइन जो कि आज के दिन में तीन लाख डॉलर बनता है। और लॉटरीज में क्या होता है, आपने लॉटरी ली, निकल आई ठीक है, नहीं निकली पैसे आया, नेक्स्ट टाइम नहीं ले। लेकिन ये दुनिया की पहली ऐसी लॉटरी है जिसमें आपने जो लॉटरी ले ली, अगर हम बॉन्ड्स की बात करें तो आप जो बॉन्ड्स लेते हैं उन बॉन्ड्स में क्या होता है कि वो आपका जब तक नहीं निकलता तब तक वो आप उसका वेट करते हैं। निकल, अगर फॉर एग्जांपल निकला है तो ठीक है, बहुत अच्छा निकलता है, अगर नहीं निकला तो वो आप दस हजार का बॉन्ड है वो आप उसको जब भी एक्सचेंज करते हैं तो वो दस हजार का ही होता है। लेकिन ये दुनिया की पहली ऐसी लॉटरी कह लें इसको, ऐसा बॉन्ड कह लें कि ये पड़े पड़े बढ़ता भी है कम भी होता है, क्योंकि इसकी खुद की कोई प्राइस नहीं, जो बिटकॉइन की प्राइस है वही प्राइस है। तो जिन लोगों ने तेरह डॉलर पे बॉन्ड लिया था आज उनके बॉन्ड की वर्थ तीस डॉलर है, और उनमें से जिन लोगों के निकले हैं तो कह लें उन्होंने तीस डॉलर से तीन हजार डॉलर, अब जबकि सबसे छोटा प्राइस निकला है जीरो पॉइंट वन बीटीसी।
इमेजिन करें अगर इनका 10 बिटकॉइन निकल आता तो इतना बड़ी सक्सेस कि तेरह डॉलर के बॉन्ड से आपका तीन लाख डॉलर निकला है, देने वाली ऊपर की जात है, किसी को भी मिल सकता है। तो <clears throat> अच्छा, अब बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या होगा, अब मैं bulleto के हवाले से बता दूं, यहाँ पे अर्निंग सारी किस में है, बी बॉन्ड्स में है। तो जब बी बॉन्ड्स में इसकी अर्निंग है तो आपको यहाँ पे हजारों के हिसाब से फ्री में बॉन्ड आने हैं। जब आप यहाँ पे इमेजिन कर रहे हैं कि जिस तरह मैं बता रहा हूं कि जिन लोगों ने टीम के ऊपर काम किया है, जिन लोगों की लाखों की टीम है, वो एक एक दिन में, एक एक रात में, बल्कि एक एक रात में चंद घंटों में कम अज कम कम अज कम मेरी जो कैलकुलेशन कहती है वो 107 बिटकॉइन कमाएंगे। 107 बिटकॉइन का मतलब भला कितना है? एक बिटकॉइन में 1000 बॉन्ड्स होते हैं, और अगर आप एक हजार, एक हजार को 107 से मल्टीप्लाई कर लें तो 1,07,000 बॉन्ड आपके पास होते हैं। फॉर एग्जांपल कंपनी ऐसा कर देती है कि भाई पांच तारीख को, ये मैंने बता दिया कि bulleto का प्रोजेक्ट हम पांच को लॉन्च कर रहे हैं, हाँ ये बता दिया मैं, फॉर एग्जांपल पांच को लॉन्च कर रहे हैं और पावर, पावर बॉल की जो लॉटरी है वो छह को होती है या सात को होती है। तो आप इमेजिन करें कि आपके पास कितना बॉन्ड होगा और कितने, जितने ज्यादा बॉन्ड्स होंगे उतने ज्यादा विनिंग के चांसेस होंगे। तो कोई नहीं पता, कई लोगों का सोने पे सुहागा हो जाए कि जी आपको आ, वैसे ही सौ बॉन्ड मिल गए थे, सौ बिटकॉइन मिल गए थे, आपने कमा लिए थे, लेकिन जब इतने ज्यादा बॉन्ड हो तो उसमें विनिंग के चांसेस ज्यादा होते हैं, बड़े प्राइस भी निकलने के चांसेस होते हैं, तो दस बिटकॉइन भी उनमें से निकला है किसी एक में। तो ये तो एक इस तरह का प्रोजेक्ट है। और अच्छी बात क्या है कि जितनी देर बॉन्ड आपके पास पड़ा रहेगा <clears throat> हर पंद्रह दिन में आपके पास इसमें प्राइज विन करने का <clears throat> सॉरी प्राइज विन करने का चांस है। ठीक है, पांच बिटकॉइन, दस, दस बिटकॉइन, पांच bitcoin, two point five bitcoin, one point two five bitcoin और जीरो पॉइंट वन बिटकॉइन। तो एक बहुत बड़ी सोते हुए भी सक्सेस मिल सकती है। वैसे innovation factory ने बहुत सारे लोग जो हैं उनको वैसे भी आ, ऐसा कर दिया है क्या वो काम शाम तो करते कोई नहीं, पता है सिस्टम चल रहा है, बैठे हैं, पैसे आ रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हिला करें। हम भी यहाँ पे बैठ के मेहनत करते हैं, इतना बड़ा स्ट्रक्चर ऊपर वाले ने बना दिया, फिर भी हम लोग मेहनत कर रहे होते हैं। तो खैर तो bulleto का पोटेंशियल आपको पता चल गया कि यहां से मल्टीपल इनकम है in shape of B bond. और अच्छी बात क्या है, इस प्रोजेक्ट को जब डिजाइन किया था को मैट्रिक्स प्लान में डिजाइन किया गया। और को मैट्रिक्स प्लान क्या है, ये दुनिया का पहला ऐसा प्लान है कि जिसमें आपने सिर्फ ज्वाइन करना है। आप फर्स्ट स्लॉट पे ज्वाइन कर लें, आप सेकंड स्लॉट पे कर लें, आप आते साथ पांच स्लॉट्स लें, आठ स्लॉट लें, जितनी मर्जी स्लॉट्स लें, ठीक है। तो आप जिस भी स्लॉट के ऊपर हैं उसमें तीन अपलाइन और तीन डाउनलाइन आपको उसमें सक्सेसफुल बनाने में आपकी हेल्प करती है। इसको मैंने वो बनवा लिया, वो जो उस दिन मिसिंग था वो मैं शेयर करता हूँ। ये देखें, ये आपको नजर आ रहा होगा, ये आप हैं, ठीक है। और जैसे ही आपको फर्स्ट इनकम आती है तो ये आपकी फर्स्ट अपलाइन को जाती है। कोई भी बंदा आपके स्ट्रक्चर में कहीं से भी दूसरा नंबर पे आता है तो वो सेकंड अपलाइन यानी अप अपलाइन उनको जाती है इनकम। अच्छा, उसके बाद थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, ये सिक्स्थ इनकम जो कि zero point zero, zero four B bonds बनते हैं, ये चार बी बॉन्ड्स आपके पास आएंगे। उसके बाद सेवन नंबर की इनकम जो है ये आप किसी इन्वेस्टर को ले आए, फॉर एग्जांपल कोई, या कोई ऐसा दोस्त जो निकम्मा आदमी था जिसे मेहनत होती नहीं है, जिसको पता ही नहीं है काम कैसे करना है, उसने आपकी मोहब्बत में, आपके प्यार में, आपके इंसिस्ट करने पे उसने कहा चल यार मैं भी कर लेता हूँ, उसने कर लिया, ठीक है। तो जैसी आपकी या आपके तीन अपलाइन, चार लोगों की मेहनत यहाँ पे मिलती है, क्योंकि तीन ऊपर वाले हैं, एक आप हैं, आप चारों की मेहनत से जैसी ये सेवन नंबर का सर्कल फिल होगा तो अल्टीमेटली इनकम कहाँ जाएगी, आपकी फर्स्ट डाउनलाइन के ऊपर, ठीक है। उसके बाद आठ और नौ नंबर की इनकम जो है ये फिर आपको आएगी। उसके बाद दस नंबर की इनकम डाउनलाइन की डाउनलाइन को जाएगी, यानी सेकंड डाउनलाइन को। उसके बाद इलेवन ट्वेल्व नंबर इनकम आपको आएगी और थर्टीन नंबर की इनकम जो है वो जाएगी आपकी थर्ड डाउनलाइन को। और फोर्टीन नंबर की जो इनकम होगी ये सर्कल फिल करेगी और रिसाइकल होके ये स्पिल ओवर में चली जाएगी। और स्पिल ओवर का भी इसमें बड़ा जबरदस्त एक मैकेनिज्म रखा हुआ है। आप देखिएगा कि जिसको कोई इनकम नहीं ना आई होगी उनको ये स्पिल ओवर्स जाने हैं, ठीक है। और इनमें उसकी थर्ड अपलाइन भी बनती है। तो खैर ये आपको एक यूनिक जो कॉन्सेप्ट है ना bulleto का, जो सबसे यूनिक कॉन्सेप्ट है जिसको को मैट्रिक्स प्लान कहा जाता है, वो ये है, जो कि आपको पता है एक बहुत ही एग्रेसिव प्लान है। तो यहाँ पे भी मैं फर्स्ट लॉट की बात कर रहा हूं कि आपने सिर्फ तीस डॉलर की इनकम इन्वेस्टमेंट की, यहाँ पे एक तीस डॉलर का आपने एक बॉन्ड लगा के इन्वेस्ट कर लिया, लेकिन यहां से आप अर्निंग कितनी कर रहे हैं, one two three four एट, आठ बॉन्ड, एक बॉन्ड आपने इन्वेस्ट किया था और यहाँ से आठ बॉन्ड आपने इनकम अर्न की है। उसके बाद आप अगली स्लॉट के ऊपर जाते हैं, सेकंड स्लॉट जो कि आठ इनकम में से दो इनकम आपने री इन्वेस्ट करनी है और यहाँ पे फिर आपको दो बॉन्ड आपने री इन्वेस्ट करने हैं और यहाँ पे आपको सिक्सटीन बॉन्ड्स आने हैं, सोलह बॉन्ड आएंगे। सोलह बॉन्ड में से फिर आपने चार बॉन्ड इन्वेस्ट करने हैं और यहाँ पे आपको आ, कितनी आएगी, यहाँ पे आएंगे thirty four, thirty two bonds. तो इसी तरह ये इनकम मल्टीप्लाई होगी। अच्छी बात क्या है कि जितनी दफा आपकी स्लॉट रिसाइकल होगी, ये हर दफा रिसाइकल होगी और हर दफा आपको ये आठ आठ बॉन्ड आते जाएंगे। इसका पोटेंशियल मैंने जो उस दिन बनवाया था मैं आपको दिखा दूं। यस, लोगों को ना कुछ चीजें नजर आ जाती हैं जो कि दिखाने वाली नहीं होती और बताने वाली भी नहीं होती। एक सेकंड, एक सेकंड मैं स्क्रीन शेयर करूं। हम्म, ओके, तो ये इसमें पोटेंशियल है जी कि यहाँ पे फॉर एग्जांपल एक बंदा बहुत ही कैलकुलेटिव चल रहा है और उसने स्टार्ट सिर्फ एक बॉन्ड से किया जिसकी वैल्यू थर्टी डॉलर के करीब है आज। तो सिर्फ उसने सिंपली एक वो होता है ना, एक लीडर्स जो हैं, जो जिनकी टीम्स हैं, वो बड़ा आ, कह लें कि ज़ाहिर उनकी ज़रूरत भी है क्योंकि इसमें सिस्टम इस तरह का डाला हुआ है, आ, इसकी एक एक इसमें एक स्पीड रखी हुई है कि जो कोई पहले आएगा नेक्स्ट स्लॉट जो भी कोई पहले बाय करता है तो वो सिस्टमेटिकली वो उसकी बाकी सबकी अपलाइन बन जाता है। तो अगर फॉर एग्जांपल कोई एक नया बंदा आया, उसने एक बॉन्ड से अपना स्टार्ट किया और यहाँ पे उसने वर्किंग स्टार्ट कर दी। वर्किंग आपको खुद अंदाजा होगा कि इसमें कितनी फास्ट होती है और वो स्लो स्लो वर्किंग कर रहा है। अच्छा, इसमें कोई जल्दी नहीं है, ये कोई ऐसा प्रोजेक्ट तो है नहीं कि भाई छह महीने चलेगा, पाँच सौ दिन चलेगा, दो महीने दो साल चलेगा। ये तो लाइफ टाइम का प्रोजेक्ट है। इसमें जरूरी भी नहीं है कि आपने आते साथ ही बस हल्ला हल्ला कर देनी है और आपने अंधेर मचा देनी। आराम आराम से करें, ये लाइफ टाइम का प्रोजेक्ट है। एक बंदा आया, उसने देखा, पहले आठ लोग लेके आया, ठीक है, ऊपर नीचे से इनकम आ रही है, स्लो स्लो टीम बना रहा है और अगले छह महीनों में मिसाल के तौर पे वो आठवीं स्लॉट तक अर्न करके पहुंचा। एक बॉन्ड से उसने आठ कमाए, आठ में से उसने दो इन्वेस्ट किए, फिर आगे सोलह बॉन्ड कमा लिए, सोलह में से फिर उसने चार इन्वेस्ट किए, फिर इस तरह से आराम आराम से चलते चलते, तो एक इस तरह के बंदे जो आराम आराम से चलेंगे उनके अंदर भी यहाँ पे अर्निंग का पोटेंशियल क्या है, 50.576 बिटकॉइन। अच्छा, ये 50 बिटकॉइन बनते कैसे हैं? तो जब आप आठवीं स्लॉट पे होते हैं और आठवीं स्लॉट पे आपको पर स्लॉट की इनकम आ रही होती है 2.304 बिटकॉइन, ठीक है, पर सर्कल, पर स्लॉट, पर स्लॉट, एक सेकंड देख लेते हैं। अरे वाह, ये तो कमाल हो जाएगा जी। ये एक सर्कल की इनकम है 2.304, ठीक है। और यहाँ पे आपको कितनी, यानी एक दो तीन चार आठ इनकम आनी है, यानी कि सीधा सीधा 18 बिटकॉइन यहाँ पे आनी है आप, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे 18.42 बिटकॉइन अर्न करते हैं, जिसकी आज के हिसाब से वैल्यू होगी तकरीबन कुछ 6 लाख डॉलर, तो उससे पहले आपकी इलेवेंथ सर्कल जो 7 नंबर की आपकी जो स्लॉट है वो दो दफा रिसाइकल हो चुकी होती है। ये सिस्टम इस तरह चलता है। और आपकी 6 नंबर की स्लॉट जो है वो तीन दफा, पांचवी स्लॉट जो है वो आपकी 4 दफा रिसाइकल हो चुकी होती है। और इस तरह करते करते आपकी टोटल इनकम 50.7 बिटकॉइन बनते हैं। अगर इसको आज के हिसाब से हम वैल्यू काउंट करें तो ये बनती है तकरीबन कोई सोलह लाख डॉलर अप्रॉक्स, ठीक है। तो यहाँ पे इसका पोटेंशियल क्या है कि आप तीस डॉलर से इतना अर्न कर सकते हैं।
और जिन लोगों की ऑलरेडी टीम्स हैं, लाखों लोगों की टीम है, तो वो तो पता नहीं कितनी दफा उनकी आठवीं स्लॉट भी पता नहीं कितनी दफा। अब फॉर एग्जांपल जिन लोगों ने bfic नेटवर्क में या बी लव नेटवर्क में उनके हंड्रेड डायरेक्ट थे, हमने याद होगा आपको bfic नेटवर्क में हम कहते थे हर बंदा अपना सौ सौ डायरेक्ट करे, ठीक है। तो जिन बंदों के हंड्रेड डायरेक्ट थे और जब वो हंड्रेड डायरेक्ट लोग यहाँ पे भी आपके आ, यानी कि डाउनलाइन में आते हैं, अब वो सौ लोगों ने चलते चलते जब आठवीं स्लॉट तक आना है, ठीक है, तो एक स्लॉट के अंदर कितने सर्कल हैं, कितने सर्कल हैं जी? जी शवेज जी बताएं जरा।
किसमें सर?
फोर्टीन सर्कल है, फोर्टीन सर्कल एक स्लॉट में,
जी जी।
ठीक है, फोर्टीन सर्कल है, लेकिन आपको ऊपर से भी नीचे से भी आएगी। तो अगर आप हंड्रेड को डिवाइड करें फोर्टीन के साथ तो आपकी आठवीं स्लॉट जो है वो seven point one four time recycle हो चुकी होगी। ये पावर बता रहा हूं मैं आपको टीम की, जो लोग कंपनी की बात मानते थे ना, ये उनकी बता रहा हूं। और seven, seven point one four multiply by eighteen point four three two, मतलब एक सौ इकतीस बिटकॉइन सिर्फ आठवीं स्लॉट से कमाते हैं आप। जरूरी नहीं है कि आपका अगर वहां पे सौ डायरेक्ट थे, आप यहाँ पे भी अपने सौ कर सकते हैं। देखें जिस बंदे ने पहली स्लॉट से आना है ना, उसने चलते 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 आराम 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 से उसने आठवीं स्लॉट तक पहुंच ही जाना है। वो आज पहुंचे, वो साल बाद पहुंचे, वो दो साल बाद पहुंचे, क्योंकि वो तो कमा कमा के कर रहा होगा ना, वो दो साल बाद पहुंचे। तो दो साल तक जब भी जिसने भी पहुंचना है उसने अपनी अपलाइन को कितने बिटकॉइन दे के जाने हैं, two point three four bitcoin एक, वन पॉइंट, यानी कि ये एक बंदा जब आठवीं स्लॉट तक आपकी डाउनलाइन में से जो भी पहुंचेगा, ये समझें कि उसने अपनी अपलाइन को three point nine three bitcoin दिए हैं एक बंदे ने। अब ये आप पर डिपेंड करता है, आपने एक डायरेक्ट करना है, दस डायरेक्ट करने हैं, जितने भी करने हैं। और आगे आपको ये भी बताएंगे कि उनको आपने सक्सेसफुल कैसे करना है। वैसे तो सिस्टम ऐसा है कि हर बंदे को तीन लोग ऊपर से तीन लोग नीचे से सक्सेसफुल कर रहे होंगे, तो हम बात करते हैं उसी के ऊपर जो हम कर रहे थे। आय हाय, इतनी बड़ी आपने मेरे से बात बुलवा दी मुझसे। हम्म, एटीन पॉइंट यस, वो ये था आपके हंड्रेड डायरेक्ट डिवाइडेड बाय आपके ये थे फोर्टीन, यस सेवन पॉइंट वन फोर, ठीक है, बिटकॉइंस। बहरहाल ज़हन से निकल गई कैलकुलेशन, एनी how. तो बहरहाल ये bulleto का पोटेंशियल है। अच्छा, यहाँ पे आपने सिर्फ, अभी भी मैं आपको मशवरा देता हूँ, आप bulleto में टीम के ऊपर फोकस कर लें, ठीक है। आप एक बंदे के पास नई टीम, बड़ी टीम नहीं है, ठीक है, आप डायरेक्ट के ऊपर फोकस करें। क्यों? क्योंकि सी मशीन में आपको डायरेक्ट ने इनकम देनी है। ये प्योरली वर्किंग प्लान है, ठीक है। और लेकिन वर्किंग प्लान को भी, इसको वर्किंग नहीं कहा जा सकता, सेमी वर्किंग कहा जा सकता है, लेकिन इसको बल्कि सेमी वर्किंग भी नहीं कहेंगे। पूछे क्यों? क्योंकि इसमें ऑलरेडी वर्किंग आपने अपने ए क्लब बी क्लब में की हुई है, वही आपकी।